नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। आज हम सभी प्रैक्टिस सेट 45 पर चलेंगे, प्रगतिवाद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आपकी तैयारी कैसे चल रही है? प्रैक्टिस सेट के माध्यम से आपकी तैयारी और अच्छी हो सकती है, इसलिए हर प्रैक्टिस सेट का अभ्यास जरूर करें। आइए आज के पहले प्रश्न पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, प्रगतिवाद के आदि प्रवर्तक हैं फ्रायड, लेनिन, एंगल्स, मार्क्स। तो यहाँ पर आप चार विकल्प देख रहे हैं। इन चार विकल्प में से एक विकल्प आपका सही है और सही विकल्प है मार्क्स। प्रगतिवाद के आदि प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? मार्क्स। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील साहित्यकारों में कौन अग्रणी है? प्रेमचंद, नागार्जुन, निराला, रामविलास शर्मा। यहाँ पर चार विकल्प हैं जिसमें से अ विकल्प आपका सही होगा। प्रगतिशील साहित्यकारों में प्रेमचंद अग्रणी हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रेमचंद किस प्रकार के लेखक थे? छायावादी, प्रगतिशील, प्रगतिवादी, प्रयोगवादी। तो आपको सही विकल्प मिलेगा। प्रेमचंद किस प्रकार के लेखक थे? तो प्रेमचंद प्रगतिशील लेखक थे। प्रगतिशील लेखक संघ के अध्यक्ष भी थे और ब विकल्प आपका सही हो जाएगा। तो अपना ब विकल्प आप लगा लेंगे, ब विकल्प आप लगा लेंगे, प्रगतिशील लेखक संघ, प्रगतिशील। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्न में से कौन प्रगतिवादी कवि नहीं है? अब यहाँ प्रगतिवादी कवि जो नहीं है उसके बारे में बताना है। सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, शिवमंगल सिंह सुमन। अब ये चार विकल्प दिए गए हैं, निम्न में से कौन प्रगतिवादी कवि नहीं है? तो अज्ञेय जो है प्रयोगवादी हैं, सभी को पता है। इन्होंने चार तार सप्तक चलाए हैं जिसमें प्रयोगवादी कवियों का वर्णन है। तो इस तरह से अज्ञेय यहाँ सही उत्तर आपको मिल गया है, स उत्तर अपना सही कर सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। त्रिलोचन का वास्तविक नाम है। त्रिलोचन का वास्तविक नाम क्या है? वासुदेव सिंह, त्रिलोकीनाथ, त्रिमूर्ति सिंह, जगमोहन सिंह। तो त्रिलोचन का वास्तविक नाम कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। अब जब कई बार परीक्षाओं में पूछा गया तो आपको ध्यान देना है कि यह प्रश्न हमें जरूर तैयार कर लेना चाहिए। तो आइए तैयारी में चलते हैं आगे।
तो पहला विकल्प आपका सही हो जाएगा। त्रिलोचन का वास्तविक नाम वासुदेव सिंह है। त्रिलोचन का वास्तविक नाम वासुदेव सिंह। आपका अ विकल्प सही हो जाएगा। अ विकल्प आप सही कर सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध काव्य संग्रह सतरंगे पंखों वाली के रचनाकार हैं। अब यहाँ सतरंगे पंखों वाली के जो रचनाकार हैं इसको आपको ध्यान से देखना है। केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, त्रिलोचन, भगवती चरण वर्मा। तो आपका सही विकल्प है नागार्जुन। आपका सही विकल्प हो जाएगा नागार्जुन। वह विकल्प आपका सही है। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, पंत ने अपनी किस कृति में प्रगतिवाद को युग की वीणा बताया है? युग की वीणा प्रगतिवाद को पंत ने अपनी किस कृति में बताया है? यह प्रश्न बहुत ही अच्छा है। इस प्रश्न के माध्यम से हम और कुछ चीज़ें सीख सकते हैं। तो आइए देखते हैं। पल्लव, बीड़ा, युगबाड़ी और ग्रंथ। तो इस तरह से जो ये प्रश्न दिया गया है, प्रगतिवाद को युग की बीड़ा बताया है, तो यह युगवाणी में उन्होंने बताया है, युगवाणी। इस तरह से यहाँ आप देख पा रहे हैं, पंत की रचना है युगवाणी, नागार्जुन की रचना है युगधार और सोहनलाल द्विवेदी की रचना है युगाधार, युगधारा नागार्जुन की है युगधारा और सोहनलाल द्विवेदी की युगाधार। तो ये तीन रचनाएं जो है बहुत ही विस्मित करती हैं, इनको हमेशा याद करिए। पिछले प्रैक्टिस सेट में मैंने सोहनलाल द्विवेदी की रचना बताया था, तो वहाँ पर एक कमेंट भी आया है कि सर अभी तक मैंने सोहनलाल द्विवेदी की रचना नहीं पढ़ी। तो दोस्तों हम बताना चाहते हैं कि युगधारा जो है, युगधारा नागार्जुन की है और युगाधार जो है सोहनलाल द्विवेदी की है और युगबाड़ी जो है पंत की है। इस तरह से तीनों रचनाएं आपको ध्यान में रखनी है। कभी भी परीक्षा में कोई रचना पूछी जाए तो वहाँ भ्रमित होने से अच्छा है अभी से अभ्यास कर ले। तो यहाँ आपका सही विकल्प हो गया युगबाड़ी, आपका सही विकल्प स हो जाएगा युगबाड़ी। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सुमित्रानंदन पंत की ग्राम्य रचना है छायावादी, प्रयोगवादी, प्रकृतिवादी, प्रगतिवादी। यहाँ पर देखिए सुमित्रानंदन पंत की रचना ग्राम्या की बात की जा रही है, वह किस तरह की है, ग्राम्या किस तरह की रचना है। तो ग्राम्या आपको सीधे सीधे बता देना है, प्रगतिवादी रचना है, प्रगतिवादी रचना है।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। निराला की वह रचना जिसमें सर्वहारा वर्ग की दीन दशा का वर्णन है, उल्लेख है, वह तोड़ती पत्थर, सरोज स्मृति, वनवेला, अनामिका। अब निराला की वह रचना बताना है जिसमें सर्वहारा वर्ग की तीन दशा का वर्णन है, तो स्वाभाविक है वह तोड़ती पत्थर है इलाहाबाद के पथ पर, वह तोड़ती पत्थर इलाहाबाद के पथ पर। तो यही रचना है, इसको आप सही कर लेंगे तो आपका अ विकल्प सही हो जाएगा, अ विकल्प सही हो गया। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, प्रगतिवादी काव्य दृष्टि है दार्शनिक, वर्ग चेतना प्रधान, वैयक्तिक, यथास्थितिवादी। तो क्या है? आप चार विकल्प देख रहे हैं। प्रगतिवादी काव्य दृष्टि पूछी गई है, तो काव्य दृष्टि जब पूछी जाए तो तुरंत आपको उत्तर देना है वर्ग चेतना प्रधान है, तो आपका ब विकल्प सही हो रहा है, अपना ब विकल्प सही कर लेंगे। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? मुक्ति मार्ग भारत भूषण अग्रवाल, पिघलते पत्थर रांगेय राघव, अजय खंडहर निराला, प्रलय सृजन शिवमंगल सिंह सुमन, शिवमंगल सिंह। अब यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें अजय खंडहर जो है निराला की रचना नहीं है, बाकी सब की रचनाएं हैं, तो सुमेलित नहीं है। स विकल्प आपका सुमेलित नहीं है, आप अपना उत्तर स लगा सकते हैं। अजय खंडहर जो है निराला की रचना नहीं है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील लेखक संघ किस स्तर की संस्था है? राष्ट्रीय स्तर की, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की, राज्य स्तरीय की, हिंदी भाषी प्रांतीय। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर की है, क्योंकि इसकी स्थापना भारत में नहीं हुई थी, अंतर्राष्ट्रीय विदेश में हुई थी, तो वहाँ से यहाँ पर आई और लखनऊ में प्रेमचंद ने इसका नेतृत्व किया, प्रगतिशील लेखक संघ के अध्यक्ष बने। तो इस तरह से यह अंतर्राष्ट्रीय संस्था है और वह विकल्प आपका सही है, वह विकल्प आप सही कर सकते हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना किस सन में हुई थी? अब ये पूछा गया है प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना किस सन में हुई, तो स्वाभाविक है प्रेमचंद ने किया था, तो 1935 माना जाता है, 1935 ही सही है, माना जाता है क्या सही है, 1935 सही है, अ विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील लेखक संघ का निर्माण किसकी अध्यक्षता में हुआ? Mulk Raj Anand, Sajjad Zaheer, E M Forster, George Grierson. तो जो चीज़ हम बताना चाहते थे वह प्रश्न यही है कि प्रगतिशील लेखक संघ का निर्माण किसकी अध्यक्षता में हुआ, तो अध्यक्षता में ई एम फास्टर के, ई एम फास्टर्स के अध्यक्षता में हुआ, तो आपका स विकल्प यहाँ सही हो जाएगा।
इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कहाँ हुई थी? अब यह कहा था ना कि भारत के बाहर हुआ था, विदेशों में हुआ था। यह प्रश्न भी आपके सामने आ गया कि प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कहाँ हुई थी, तो आपको स्थान भी पता चल जाएगा। इसकी स्थापना पेरिस में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? पेरिस में हुई थी। द विकल्प आपका सही है, तो आप अपना विकल्प सही कर सकते हैं। द विकल्प पेरिस में हुई थी। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1935 में हुई थी। कब हुई थी? 1935 में हुई थी। इस तरह भारत में प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? अगला प्रश्न है, भारत में प्रगतिशील लेखक संघ की अध्यक्षता किसने की? तो प्रेमचंद ने, यशपाल ने, भवानी भट्टाचार्य ने, सुमित्रानंदन पंत ने। अभी हमने बताया था भारत में प्रगतिशील लेखक संघ की अध्यक्षता प्रेमचंद ने की थी 1935 में। प्रेमचंद ने की थी 1935 में। इसी तरह से अगला प्रश्न है, प्रगतिशील भारत में प्रगतिशील लेखक संघ का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो आपको ये भी उत्तर मिल गया, प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन जो है लखनऊ में हुआ था। प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? लखनऊ में हुआ था। तो आपका ब विकल्प सही हो रहा है, लखनऊ आप अपना उत्तर लगा सकते हैं। इसी तरह से राजनीति में जो मार्क्सवाद है, साहित्य में वही क्या है? छायावाद है, रहस्यवाद है, प्रगतिवाद है, प्रयोगवाद है। यह तार्किक प्रश्न है, इसको बड़े आराम से आप ध्यान से देखें तो आप उत्तर सही कर पाएंगे। राजनीति में जो मार्क्सवाद है वही साहित्य में क्या है? तो साहित्य में वही प्रगतिवाद है। तो आप सही उत्तर लगा सकते हैं, साहित्य में वही प्रगतिवाद है। तो आप अपना सही उत्तर कैसे लगाएंगे, ध्यान से देखें, स विकल्प आपका सही हो जाएगा, साहित्य में वही प्रगतिवाद है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रगतिवाद का आधार है। अब यहाँ प्रगतिवाद का आधार पूछा गया क्या है? रहस्यवाद है, छायावाद है, प्रकृतिवाद है, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है। तो प्रगतिवाद का आधार जो पूछा गया तो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है। तो सही विकल्प आपका हो जाएगा द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, द विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं, सामाजिक उत्थान में पूंजीवादी व्यवस्था को नष्ट करके शोषण विहीन समाज की स्थापना साम्यवाद का उद्देश्य है। ऐसे समाज में धनी, निर्धन, शोषक, शोषित का भेद समाप्त हो जाएगा। इस सिद्धांत को मानकर जो साहित्य लिखा गया उसे कहते हैं। अब यहाँ पर यह ध्यान से सोचना है कि प्रगतिवाद है, प्रयोगवाद है, छायावाद है, रहस्यवाद है, तो इसमें से क्या हो सकता है? यहाँ पर जो दिया गया उसमें यह प्रगतिवाद है। क्या है? प्रगतिवाद है।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रगतिशील प्रगतिवाद की विशेषता नहीं है। अब यहाँ विशेषता पूछी गई है जो नहीं है। रूढ़ धर्म और ईश्वर का विरोध, पूंजीवाद का घोर विरोध, सर्वहारा वर्ग की निंदा, कला जीवन के लिए। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं जो प्रगतिवाद की विशेषता नहीं है। तो प्रगतिवाद की विशेषता इसमें से जो नहीं है, सर्वहारा वर्ग की निंदा। सर्वहारा वर्ग की निंदा इसमें प्रगतिवाद की विशेषता नहीं है। आप सब विकल्प सही कर सकते हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रगतिवाद के अंतर्गत कौन सा विचार अमान्य है? यथार्थवाद, रूपवाद, पदार्थवाद और समाजवाद। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो क्या होगा, तो ब विकल्प आपका सही हो जाएगा। प्रगतिवाद के अंतर्गत कौन सा विचार अमान्य है? रूपवाद का विचार अमान्य है। हमेशा याद रखिए, रूपवाद का विचार अमान्य है। तो प्रगतिवाद के सर्वाधिक सशक्त, अगला प्रश्न है, प्रगतिवाद के सर्वाधिक सशक्त क्षेत्रों में क्षेत्रों के अंतर्गत नहीं है, उपन्यास नहीं है, आलोचना नहीं है, कविता नहीं है, कहानी नहीं है। अब इसमें से क्या नहीं है? तो प्रगतिवाद के सर्वाधिक सशक्त क्षेत्रों के अंतर्गत कविता नहीं है। तो यहाँ पर आपका स विकल्प सही हो रहा है। तेरह प्रश्न पर आपका ये जो है स विकल्प सही हो रहा है, तो आप स विकल्प सही कर सकते हैं, कविता नहीं है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। माझी न बजाओ बंसी कविता के रचयिता कौन है? माझी न बजाओ बंसी कविता के रचयिता पूछा गया। सुमित्रानंदन पंत है, नागार्जुन है, रांगेय राघव हैं, केदारनाथ अग्रवाल हैं। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए। माझी न बजाओ बंसी आप सभी को पता हो गया होगा केदारनाथ अग्रवाल की रचना है। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका क्या हो जाएगा? केदारनाथ अग्रवाल। केदारनाथ अग्रवाल नहीं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। केदारनाथ अग्रवाल की कविता है बसंती हवा, ग्राम्या, नौका विहार, गर्म पकौड़ी। अब यहाँ पर चार रचना दी गई है जिसमें केदारनाथ अग्रवाल की रचना पूछी गई है। तो अग्रवाल की बसंती हवा हूँ, हवा हूँ, हवा हूँ, बसंती हवा हूँ, आपने कविता पढ़ ली होगी अब तक। तो यह केदारनाथ अग्रवाल की कविता है। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। फूल नहीं रंग बोलते हैं नामक काव्य संग्रह के रचयिता कौन है? अब यहाँ पूछा गया फूल नहीं रंग बोलते हैं काव्य संग्रह के रचयिता मुक्तिबोध निराला, केदारनाथ अग्रवाल, त्रिलोचन। तो आपको अभी भी पता हो गया होगा इसके सही विकल्प क्या है। फूल नहीं रंग बोलते हैं कौन है इसके? तो सब विकल्प आपका सही हो जाएगा केदारनाथ अग्रवाल। केदारनाथ अग्रवाल सब विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रगतिवादी साहित्यकारों में से वह साहित्यकार कौन है जो प्रख्यात प्रगतिवादी समीक्षक, हंस के संपादक और प्रगतिशील लेखक संघ के मंत्री रहे? तो आप इतना बोलने से ही समझ गए होंगे। तो मंत्री कौन था?
और हंस के संपादक कौन था। इस तरह से चारों चीज़ें जो बोली गई हैं उसमें से आप समझ गए होंगे उसमें से कौन था। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका हो जाएगा द रामविलास शर्मा। आपका सही विकल्प हो जाएगा रामविलास शर्मा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? वास्तविक नाम क्या है? था नहीं है। वैद्यनाथ मिश्र, केदारनाथ पांडे, दयानाथ मिश्र, गिरिजा शंकर पांडे। तो आप तुरंत समझ गए होंगे कि अ विकल्प सही है। कैसे? नागार्जुन का वास्तविक नाम वैद्यनाथ मिश्र था। यह वैद्य भी हुआ करते थे, वैद्य इनकी जानकारी थी इन्हें। तो इस तरह से आप यहाँ सही विकल्प कर सकते हैं अ वैद्यनाथ मिश्र। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अंधविश्वास के कारण लोगों की यह मान्यता है कि जब किसी की संतानें पैदा होते ही मर जाती हैं तब वह नवजात शिशु का नाम अपभ्रंश में रखना चाहिए। इसी अंधविश्वास वंश के प्रगतिवादी साहित्यकार का नाम ढक्कन रखा गया था। ढक्कन किसका नाम रखा गया था? त्रिलोचन का, नागार्जुन का, केदारनाथ अग्रवाल का, रामविलास शर्मा का। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। चार विकल्प में से एक विकल्प सही है, नागार्जुन का एक नाम ढक्कन रखा गया था। तो ब विकल्प आपका सही हो जाएगा, आपका ब विकल्प सही हो गया। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, वैद्यनाथ मिश्र का नाम नागार्जुन कैसे पड़ा? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उनका नाम ढक्कन और वैद्यनाथ मिश्र से नागार्जुन कैसे पड़ा। तो नागार्जुन उपनाम के उपनाम से काव्य रचना करने के कारण, नागार्जुन नामक विद्वान से प्रेरणा मिलने के कारण, बौद्ध धर्म की दीक्षा लेकर बौद्ध भिक्षु बनने के कारण और इनके अध्यापन द्वारा प्यार में नागार्जुन कहे जाने के कारण अध्यापक द्वारा। तो आपको सही विकल्प पता चल गया होगा कि सही विकल्प क्या हो सकता है। सही विकल्प यहाँ स है, क्योंकि उन्होंने बौद्ध धर्म में दीक्षा ली थी और बौद्ध भिक्षु बनकर आगे जीवन यापन किया था, इसलिए इनका नाम नागार्जुन पड़ा। तो आपका स विकल्प यहाँ सही हो रहा। साथियों, आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। इसी तरह अगली प्रश्नोत्तरी के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।